पेज नूमर 13 पर हो ठीक है यह तो अपन मालूम कर लिए P wind अपन कर लिए K1 मालूम कर लिए यह formula में दालो P w into L effective into D girder into 1 plus K1 इदर दालो यह formula में अपने को आगया P wind ठीक है यह है वो P wind अपने जो मालूम कर लिए 116.76 राइट है ना वे उसके बाद क्या है अब इने क्या हाइट पर एक्ट हो रहा वोले तो यह टोटल गर्डर जो है ठीक है यह टोटल जो गर्डर है 22 mm प्लस 2200 प्लस 22 mm कर तो 2.44 जो अब अब अपन साम में ब डाले विच व्यता व्यता वहब अब एक्ट करें ले बिदगें साम में आव धbooरेयों ecb यह 2 meter की spacing पे है जो question में आपने भू दे दिया वा है ठीक है अब यह इसका bending moment ले ना इसका with reference to A तो 2R into 2 फिर यह 116.76 into 1.22 यह अपन जो मालूम करेवे है अब इसके बाद आपन क्या करना यह सब मालूम कर लिए है अपने यह ला लिए अपने आपने आपने जाओ इसको आर बनाना नहीं है अपने को यह 2R लाना है अपने को लेकिन अपने को पर meter होना है तो divided by 26 अपन करेंगे तो लोट पर meter आगया बेंडिंग मोमेंट मालम कर लिए है अपन MW ठीक है ना बए यह क्या था बिरिच अनलोड़ड कंडिशन पर था अब सेम वही डाइग्राम में देखो आप इसमें क्या हरा अपन लोड़ड कंडिशन है आपन वह गड़र्स के अपर बोगी भी आगई है गड़र्स के अपर